प्रदान मंत्री ले गरेको चाहिं कान कारवय हरु सम्विदान को कुन धारा अंतरगत गरेको बनने कुरो इस्पस्ट होनो जरुरू छा अब सरकार गठन गरने धारा अंतरगत तपई प्रतिनिदी सवा भंग गरने बनने हो देना प्रतिनिदी सवा भंग गरने बनेको योड़ा असाद्धे अहम विशयो जसको बारे मा यदि हमरो सम्मिधान ले तू ब्यवस्थाला स्विकार गरेको बारे मा इस्पष्ट प्रावधान उले करने थियो तो त्यस्तो प्रावधान सम्मिधान मा देखी दैना अब परिलाच्चित कुराहरू कतिपाय होंचान जो बिविन सम्मिधान को आशय के वोला सम्मिधान को चाहें इस्पिरिट के वो बनेर हेरनू परने अब स्थाहरू आउना सक्षन तर त्यू आसे त्यू इस्पिरिट हेर ना लाई पनी अनि सम्मिधान को प्रस्ट प्रावधान मा टेकनू परदा छा यदि हमी संगा बोर्डर लाइन के सरू बनना ले यस्तो केस जो ब्याख्या गर्दा एता पनी डलकी ना सक्षा तर जहां सम्मिधान को इस्पष्ट प्रावधान नहीं चाहिना रहमी संगा इतियास चाहिना अनि तो प्रावधान नहीं पचाड़ी केई इस्पष्ट इतियास चाहिना जस अंतरगत योस्तो प्रदान मंत्री को विशेसाधिकार सम्मिधान मा राखी नहीं चाहिना बनेर उल्लेख गरियेगो चाहिना तो तो देखाऊंता खेरी अने सम्मिधान मा लेखी को कुरा को अर्थ कियो बनेर आफ़ैस पस्ष्ट होंच तेसरी हेरदा आमी के देखता चाहिना बने यो सम्मिधान अंतरगत प्रदान मंत्री ले प्रतिनिदी सवालाई भांग गरने इसपष्ट अधिकार पाउनू भायेको चाहिना र वहाले जुन योटा सम्मिधान अंतरगत प्रतिनिदी सवालाई भांग गरने इसपष्ट अधिकार पाउनू भायेको चाह तर प्रथम नजर माँ हेर दाखेरी आमिले तेस्तो देखता चाहूं हो वाले बांदाखेरी माँ चाहिं 64 प्रतिसात लगभग स्ट्रेंथ भाये को प्रदान मंत्री हो बाने पची बावमत को सरकार और को कसरी बांदा चा बानने कुरो तो वाहा नियुक्ति हो दाखेरी को कुरा हो र जून अवस्थामा वाहाले यो प्रतिनिदी सभा भांग गर्नु बाये तो अवस्थामा वाहा को चाहिं प्रतिनिदी सभा भित्रको स्ट्रेंथ के थियो भानने कुरो प्रमाडित चाहिना र कतिपय मांचेको टिपने केचा बने कि वहाँ आपने समसदीय दल्मा आपनो बाउमत नवने परिस्थिती भाय पची अनि प्रतिनिदी सभा भंग गरनु भाय को हो हो बनेर यदी त्योस्तो थिये न वने प्रतिनिदी सभा को अधिवेशन आवान गरनु उन्तियो यो प्रक्रियामा जानु उन्तियो अनि अधिवेशन का बारेमा सोचनु उन्तियो अला अब त्यस्तु परिष्टिति आमी समगा चया अधिवेशन मा जानु बाध्याता हों तियो अधिवेशन मा गई सके पची निश्चित रूप मा अनि चाहिए प्रतिनेजी सभाको श्यामार्थ कियो भनेर था हों तो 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 श्यामार्थ लाई टेस्ट गरने अफसर प्रदान मंत्री ले दिनुगाए ना जन्तामा जाने कुरा वहाँले जुन राखनों थेओ चाहिए 40 साल को सम्मीधान को प्रावजानु अब जन्तामा जानालाई प्रदान मंत्री ले पांच भर्षको प्रतिनिधी सभाको कारेकाल लाई पूरा गरनो परचा अब यो चाहिँ पांच बर्षको जब संगारों मां पुगिन छा अनी प्रदानमंत्री लेतियो नीणे गरना सकना होँजा। तरह अलेको परिस्तिती केव बने वहाँ संग त्यों 20 साधिकार रहे ना। प्रदान मंत्री संग, प्रदान मंत्री का के जनुइन कंचन हरू छान, कि आमी ले भनना सकता छाओ, सानुभुती राखना सकता छाओ, कि 20 अर्ब रुपिया खर्च गरेरा गरेको निर्वाचन बाट एवडा प्रदान मंत्री को चायन हों छाओ, त्यो प्रदान मंत्री को है यशियत बमजिम प्रदानमंत्री ले चांगintendo Спाहिन और में लुक्तावी सितैं प्रदानमंत्री ले काम वा फबैया को मदशलीली चांगी से रुपाव माता निबाउनलीक Ox тер à बारे मां आमी अलग-अलग धारणा राखना सकता छाम, तर प्रदान मंत्री लाई जालडो का थुने को विरालो जसतो चुटना खोजियेको ता हो, तर वहां प्रती स्वहानु भुती राखे पनी, तो समिधान अंतरगत, वहां को तो विशेशादिकार, वहां लगायत ले ब परलियामेंट अवो भंग हो दाई ना, तो चाहिं गोसित, तपहें समिधान सभाका, तपहें दस्ताबेज अरुमा जानुबो वहां तो कुरो प्रस्ट हों चा, कि कस्तो दस्ताबेज, कस्तो भास, कस्तो महाननेता का आधारमा, तो विशेशादिकार, प्रदान मंत्री को मत तो बेला पनी, जुन बेला खोशिये को थियो, तो बेला पनी मेरू दिष्टिकोंड केतियो, यो गर्नों हो दै ना, किने वने, आमीले निर्बाचन गरेरा बनायाको प्रदान मंत्री बलियो होनु पर्दाच, काम गरना सक्ने होनु पर्दाच, तडर उहार नहीं घनु किना वने प्रदानमंत्री को विशेशादिकार, यदी प्रदानमंत्री को चाने योड़ा चारी रुजै को बिरालो जस्टोव और गर्नुपर में अभस्था जरूरी छाभने, चाहना राखना थियो और विशेशादिकार को चाहान निरों मानने थियों सिकोई , तर याम भ अनितिक रूप मा गलत थियो वा सही थियो तेशको जिम्मेबारी समिधान सबाले लिनु परचा तर आजगा मिती मा अब योचाई गलत भायको चा वनेर नभायको प्रावदान मा टेकना सकी देना तो प्रदान मंत्री लाई तो ता रामरो संगा था होनु परने खुरायो अईले को समस्या के चा बने अईले को समिधान को समस्या प्रदान मंत्री संगा त्यत्त्रो ठुलो कारेकारणी सक्ती होदा होदाई पने प्रदान मंत्री साधारन मंत्री अरुबंदा फरक होन, उनको पावर को हैसियत फरक छा, उनले चाहिं देशलाई दिनू परने डेलिवरी को इस्तर फरक छा, भनेर समिदान ले उलेक गरेना अब प्रदान मंत्री ले सकुन जयाल मिलाउनेयो, न सक्के पची बिदा होनेयो, अर कोला अवसर दिनेयो, वहांको नेत्रित्त को छेमता की थियो बने, वहांले देखाउन न सकनू पर थेयो, अब पार्टी को नेता बनेको प्रदान मंत्री पनी तहो नी, पार्टी को नेता प्रदानमंत्री समेद को सभागीता मा भने को यो समेदान ले प्रदानमंत्री ले कमज़ोर रूप मा उपस्थेत करे। आजा प्रदानमंत्री को जुन एवटा बैदानिक ता उआले गरे उआको एक्सन को अधालत ले हर दैचा अधालत ले प्रदानमंत्री ले मायल आगेरे डिसीजन गरने होएना अधालत ले जाएं योता अउचित्यका आदार मा चाहिं समसदिये प्रणाली अरुमा येस्तो विशेसादिकार होँचा भनेर तो चाहिं क्योंने नवाको विशेसादिकार तो तो चाहिं समिधान बनेको कसाईको जननी होएना समिधान मनेको त्यत्तियो जती लेखियेगो जती मुल्य माननेता त्यसमा इस्पष्ट रूपमा उल्ले गरियेगो त्यस्तो अवस्थामा उल्ले प्रदानमंत्री लाई जस्तो अधिले चाहें, यह समा के कश्तो सोक काजमा चाहें, प्रदानमंत्री ले चाहें, पॉलेटिकल चाहें, क्वेस्चन डॉक्त्रिन उले करनो भाउ त्युज़े सम्मिदान बादको मानेता की हो बने सिमित सरकारको आवधारना तबाई जती सुके साही कुराब आये पने असिमित अधिकार कसे समपनी चाहे ना तो सम्मिदान अंतरगत समित अधिकार हो देखावनू परदा चा कि यो सम्मिदान को यो प्रावदान अंतरगत मैले अधिकार को प्रयोग गरे अनि अधिकार छा बने तो गलत प्रयोग बायो की साई प्रयोग बायो अधालत ले अउचित्यमा हेरदाईना कीने बने तो राजनेतिक प्रश्ण हो तरह नवायको अधिकार प्रयोग गरे पची तो अब सर्वच अधालत ले बदमासी गरना लागयो भंग गरतीने आपनों राजनेतिक छेमता देखावनू परियो प्रदान मंत्री ले और अनि गलत कुरा लाई चाहिए सई बनावन लाई प्रयास गरनू परियो ता सम्मिधान मा टेके रा उभियो बने अनि चाहिए तेस्पड युटा बैदानिकता को टेस्ट पुरा होंच वही न बने गा प्रदान मंत्री ले प्रतिनिती सभाव भंग गरने विशे साधिकार चाहिए ना अब राजनेतिक प्रस्थना हो बने रा तो देश चलाऊने वनेगो सब राजनेतिक कुराहरोंण गानूनको दायरामा ल्यावनू पर्दचा रा हेरीनू पर्दचा मला लागदचा प्रदान मंत्री ले आफना कुराहरु लाई वाले जती बुलनु भाको चा तेसे बड़ा प्राष्ट बुजिन छा। तो अपसेशन मोगी मिए उर्पी माद प्रमाडिती ना मोगी माद और लिए बानी में दिजरेंख को पर अबतेन के उस्को अरूतीत्य प्रमाडित करना होिवे निन्स्व प्रश्थूत गर्यों तो प्रदानमंत्री का अधिकार अरु लाई त्यो रूपमा प्रश्थूत गरने लामो अभ्यास चा बेलायत माई तो अभ्यास लाई ता आमीले केई मान्चे अरु जल्लाई समिदान बाद बने को पटके था चाई ना उनेर ले तेस्तो प्रावधान अरु समिदानमा उलेक गरे हामी ता बन्दै थियाँ यो गलत कुराओ इस्तो गर्नों हो दाई ना किना बने यहले आमीलाई एलेक्टेट पावर जुन एवटा सक्ति को सिर्जना गर्दा चाई तो म्याव म्याव गरने सक्ति ले डेलिवर गर को पक्षे मा खोईपीन उभी न चाहा है ना अब क्यों वने पार्टी भित्र को काचिंगल बाट प्रधान मंत्री जोगी नो परदा भन्ने बारे माता बिजयप्ति निस्केको थिया आइना रहा तर त्यों क्यों के बन्दै खी तेसलाइमांचेल क्ये भंडाने मने क्यो न प्रदान मंत्री को शलाकार होनु परने चाहिए अब तयो शम्षट बिगटन को कुराता हमीले सोचे गो थिया ना पटकाई तो दिमाग मां थिया ना तरह कि मान्यता थियो बने, पार्टी भित्र आमरो लगातार सर्चाली साल देखी, चाहिए आजसमको इत्यांस कियो बने, कि गउब्मेंट को चुनावती, योड़ा बलियो सरकार होदा खेरी पने पार्टी बड़ा चुनावती बायो, कि अनिर्बाचित पार्टी ले राखने, तो नियंद्रड का कारण ले गरदा, और चेंज को एजेंट का रुप मा प्रधान मंतरी ले कामगरना न पाऊने, तो तो वायको कारण ले गरदा, सतारूड पार्टी को राजनेतिक दल र, माउ राजनेतिक दल को अधिकार हैसियत मा फरक उनुपर्द सामसदिय परिपाटी मां भनने कुरो, मैले तो पटक पटक राहदे आया को छो, रा केई समुहार ले पने राहय का चन, तेसको चाहिए इस पास्ट अधिकार चा, नेपाली कांग्रेस को तपाई देरे बलियो, तपाई सर्चाली साल पची बने को सरकार, गिर्जा प्रसाथ कोई राला अनि तपाई प्रदान मंत्री ले काम गरना सकनू भाया ना, हामें इत्तियो देखी राको थियो, तेस पाची लगा तार, जयले पने समसद, कईले पने रडा को गरने ठाउँ भाको चाहिए ना, समसद ले जयले पने समाधान दियेगो चाहिए नेपालमा, प्रतिनिदी आपनो काम रामर समग गरेको चाहिए यदी यो देश मा प्रजातांत्रिक सक्ति ले काम गरना सकाहिए ना, तेसको समूल कारण भनेको माव पार्टियो र ती मांचे अरूँ जले यात चुनाव जिते का चाहिए ना, या चुनाव जिते रा पनी आब मंत्रा ले लिड़ ग अरूग गरेको हाई ना, आपनी सम्मेधान का लागी जले चाहिए यतरो तीस बर्च देखी काम गरेको चाहिए ना, उल्ले कासे को मुखेर र बोलनु पर ने अवस्था चाहिए ना, खाचगरी तपायर जब रिवार्ण ने चाहिए ना, कासे को जब चाहिए ना, पहिश लुट्या काइम होनु पर्ददछा है। यदि समिधान म्या पुगे को चाहिए न, यो आमरो समिधान को जुन समस्या यदि देखियो यो केसवात बंदेखि, शमादान ख़धा खेरी यो समिधान ला जब समसोधन गरदददछाउं। तो व्यवस्थाला री इंत्रोडूस प्रजातंत्र वाने को बिरालो को सासन वाने तेला यदी साचिक शक्ति साली प्रदानमंत्री को सासन वाने रहरने हो वाने तो शक्ति लाई मेंटेन गरने अधिकार प्रदानमंत्री ला चाहें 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 अईले को परिस्थिति क्यो हो बने प्रतिनिती सभा भंग गरने जुन प्रदान मंत्री को अधिकार तो अंतिम पल्टा जयले प्रयोग बायो तेस पची का प्रदान मंत्री अरू आज सम्मा सपय रुजे का बिरालो अरू बायो यति सम्मा भायो कि प्रदान मंत्री भाय पने स्वमती गरेरा मात्रा काम गरनुब परने बाध्यता भाये को दिन पनी देखिओ यती सम्म को अवस्था बायो कि जे जे गर छव समती बड़ा मात्र गर तेस्तो आधारमा देशलाई पूरा होस्टेज बना आयरा पनी परिवर्तन गराईयो नेपाल माई इस सपय परिवर्तन चल खेल बड़ा बायका होन यवड़ा सकती साली जनता बड़ा निर्वाचित यदी मांचे अरू प्रतिनिदी अरू का आधारमा मात्र बायको बाय यस्तो आवस्था होने थिये ना निता अईले अब उब्याला के वो बंदे की जसरी भाया पनी यो इस्थिर्ता का लागी बने रहे यो प्रावधान लेईयो देशमा इस्थिर्ता होला सर्वच्चा अधालत ले फईसला गरदा खेरी की यवडा सामान्य जुन बिबेक कुरा मैले गरदाईचो सर्वच्चा अध अधाली प्रदान मंत्री या प्रणाली थियो तो तो कंप्रमाइज भायो तो सक्तिशाली प्रदान मंत्री जो चेंज को एजेंट बनना सकता चा तो अब आउना सक्दे ना हामी ले जती बने पनी प्रदान मंत्री ग्रिजा प्रशाद कोईराला देखी लिए रा प्रदान मंत्री सेर्वादूर देवा सम्मल जल्ले चाहें अंतिम पल्टा आउस चाहें डिजल्व गरनोगो वाहन अरु नेपाल को अईले को प्रजातां द्रिक ब्यवस्ता को सब्वę बंदा सक्ति शाली प्रदान मंत्री हो तेस पचिका प्रदान मंत्री अरू था सपधी जाहें रूजे को विरालो जस्तो उनेर को इस्थिती छा आपनो अलग पहिचान बनावनु भाको थियो और जुन एवड़ा अवड़ान एकता को साइकल मा प्रवेश गरनु भो वहाले बनाये को जुन ब्यक्तित्व अचा सबे धरासाइब आई वायो आज चाहिए अपा बाग बनना सकने हुदै ना बाग बनना लाई तपा त्यो समिधान ले त्यो अधिकार को सम्मान गरनु परे ने त्यो आमी देखता है नू त्यो अधिकारे चाहिए ना अधिकारे निती पनी राखे हुदै यहां कती पायः पक्छले आप नो कुरा पाए ना अब देरेको गुनाअशो हरू यह समिधान मा जह वाना कती राजा बादी यार Giving यार वान धैल यहना कती हिंुना भादी यारुच्वादी यारुच्वादी इंुना just जन्जाती अरूचन, दलिद अरूचन, मैला अरूचन, उनर्गोपनिक गुनाशोचन, एल्ला ये समग्र रूप माँ अचाहिं, 100% ओन गरने फोर्स हामिका अचाहिना, और यदी छो बने तो के बल सर्व साधरन जन्ता मात रहो, जो संगा योड़ा विश्वास चाहिं जन्गा अरूमा भायो, तेल्ले गर्द आखिर द्रिष्टिकोंड के आयाएको चाहिना, आखिर सबै क्याडर अरू, यो देश माँ एक्स्पोर्ट लेठाउँ पाको चाहिना, क्याडर अरू ले नहीं यदी सुनवाई गरने हो, र सर्वचा का नियदी सरू पने, यदी क् जन्गा प्रदान मंत्री ले निर्णे गरने हो, तेसे लाई चाहिन कान्फर्म गर्लान, त्यू बनना बड़ी क्या गर्चन, र अपने प्रचार प्रसार गरी देचा, मला तेस्तो लागदाई नहीं आरू अहिले, प्राय क्या होंचा बने, अधालती प्रक्रियामा, महीले नियादी सुन बन्दा अगाडी, हीजो मा कहा थियें, क्ये गर्थें, कुन रूप मा थियें, तियस्तो अलग-अलग प्रिष्टपो में होना सकता चा, र व्यवसाय मा होदा खेरी मा कसको ओकिल भायें, कसको पची लागें, भन्ने कुरा अरू पने होना सकला, या कुन पा प्रक्रिया अंतरगत, पक्ष बिपक्ष लाई सुने र, कानून मा ठेके र, अनि तिस्पची खुला अधालत को खुला प्रविदी बड़ा निर्णे गर्नु पर्दाचा, र तो निर्णे प्रक्रिया मा कानून र समिधान लाई छोड़े र, कसली पनी हिनना सकते ना, कई यवडाले स्वामित्त को दावी गर्दाचा, और को ले भग को, अब यवडा सुनभाई गर्ने नियाए दिसले, दुटे कुरालाई विचार गर्दाखेरी, अनि जान इर चाहें अधिकादिक रूप मा उले प्रमाड देखता चा, र स्वामित्त जसको पक्षे मा देखता यवडाता समिधान मा टेकनू परे और खुला अधालत को प्रक्रियालाई मिट गर्नू परे तपाईले ठाड़ाई कोई मांचेले पने सुसाइड गर्दाए ना, यवडा जजले नैतिकता चोडेरा, बिबेक चोडेरा, कईले पने निर्णाय गर्दाए ना, कति पाय यवडाता समिधान मा टेकनू परे तपाईले पने तेलाई करेक्शन गर्ना चाहांचा, तर त्यो पद्धती खुला पद्धती हो, ते सुनाले अब तयो क्याडर हो बने आदार मा अधालत लाई बदनाम गर्नू हो दाईना, हामी क्यो हो बने, प्राय तो चिलायो चिलायो अधालत को पावर डिगनीटी लाई मेंटेन गर्नू परचा र विश्वास गर्नू परचा कि अधालत ले संबईदानिक ताको विशायमा प्रष्ट संगा निर्णा गर्ना सकता चा, तियो छमता चा, तियो इस्तर का नियायो दी सरुहामी संगा चान, अब बाकी कुरा आर अधालत लाई जसरी भाया पने, यहलाई मिसलीट गर दियो भाने, आमरो एजेंडा पुगदा चाकी, सड़क तताउना सकींचा की, हिजो जस्तो कर र जथा बावित तरिकाले परिवर्तन गराऊना सकींचा की, भने सवचायका मान्चे अरूचान, अमरो देश मा इंटरनल जियो पालिटिकल एलिमेंट अरूचान, तेता पटी जाने वाई ना, अधालत ले साथ दसक पुरानो, लगभग, इतिहांस भाया को अधालतो, एस्तो मुद्धा मा कईले बीने चिपलिये गोचाय, नमत तवाला इस्वेर गरना सक्ताचाचु, तेसो नाले हमिले यो डिस अमेदानिक बेंच मा रेफर गरनुग, अब वाले चाहें आफनो एवटा नयाइक मान को प्रियोक गरेरे गरनुग भाये वाला, अब नगरेरा तपाई चाहें अरको प्रक्रिया बड़ा पनी जाना सकिन थो, तो एवटा प्रक्रिया मा गई सायको छावाने, अब अब प्रियात पुर्ण एजलास्न मा जानादा पनी, तपाई कि आकास बड़ा नयाइदिस आउने होई ना, पाताल बड़ा आउने होई ना, हामी जुन एवटा सर्वच्चा अधाल अचाहें अईलेगो, तेसे बड़क गरनेव आमी संग यही बेंच को पनी पर्याप्त छेमता चाह, रव उल्ले निने यदी प्रक्रियामा उसेहला लागदा चाह, कि नियाएका लागी अरको किसिमको बैकल्पीक एवटा कार्य विदीमा जानू पर सकी, बनने लागयो बने, निने गरना सक्षानी, यो अधालत हो, उल्ले त्यस्ता सबई प्रक्रिया आरू, फ आपनो यो प्रक्रियामा भागली नू परू, अधालत ले चाह, सर्वोच्चा अधालत बारबाट, नेपाल बारबाट, एमायका समागेको चाह, त्यों किन मायको बने, यो मुद्दा केबल पक्षे बिपक्षे को मात्रवाई ना, त्यसरो पक्षे चाह, जो चाह, ज़सक अधालत ला अनुरोद गरना सकींच, तरह मला लागदाई ना, कि यो जो योड़ा समयदानिक बेंच, त्यों इनकांपिटेंट च, यो बन्दा इसको बिकल्पर आमरोच, केई चाह, यो कियो बने, आमीले आपनो सोचाह, दुरूस्त राखने हो, र इन यादी चाह, जो च अधिल वाक होए, मैले बनने थे, कि यो तपाईको मुद्दा ली कमजोर च, यदी तपाईले राजनेतिक रूप मा आपनो सरकार को बिकल्प, आपने सरकार हो बनने चाहना राखनोंच, वने तिसका लागी संगठन पटी जाए, भर गर्दा होंच, अधालत बड़ा भर ग अधालत लाएने परखिनु परचा, ओकिल को रूप मा मैले ता प्रष्ट बाने को चुझास्त लाख्चा, अब मला लाख्चा, यस तो हो के आमरो चाहना कियो बनने कुर यवटा कुरा हो, अबाईदानिक बाने पची ता बाईदानिक बनावनु परे निता, तो बने को प बदर गरने वर्ने उन्छा, और बदर गरने विथिकाई, तो श्वता प्रतिनिका सभा व्यूती उन्चा, और व्यूती न को अर्थक्यो बने प्रदान मंत्रीले डेट दिनु परे राष्ट पतिले आवान गरनु परे अधिवेशान, और तो गरी सके पची तपैका अरू प्रक्रिया आरू अब प्रदान मंत्रीकों कांट्रोल माँँदैनान प्रतिनेदी सवाले आपनो कार्वाई स्वुरू गार्चा